हो गया? चलिए, आज का हमारा टॉपिक है कैलेंडर। आज हम लोग कैलेंडर में देखेंगे किस तरीके से इसके क्वेश्चन लगते हैं। आज की क्लास में हम लोग पहले बेसिक कॉन्सेप्ट समझेंगे कैलेंडर का, कि इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो क्वेश्चंस को लगाने के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। पहले बहुत बेसिक पॉइंट हम लोग इसका समझेंगे कि कैलेंडर आपका जो है फ़िलहाल, देखिए कैलेंडर को क्या है कि डेफिनेशन वगैरह डिफरेंट टाइप के, कौन इसको लाया, कैसे ले गया, इस, इस पर हम लोग बात नहीं करते, हम सीधे पॉइंट पे आते हैं। ठीक है, हम बात करेंगे कैलेंडर में हमें मुख्यतः कॉन्सेप्ट क्या-क्या हमें सीखना है। सबसे पहली बात तो हमें सामान्य वर्ष जानना है। सामान्य वर्ष क्या होता है, ठीक है, सिंपल ईयर जिसको आप बोलते हैं, सिंपल ईयर। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखेंगे अधिवर्ष। अधिवर्ष जिसको आप बोलते हैं लीप ईयर। ठीक, इससे पहले कुछ बातें और हम जान लें कि जब भी आपसे पूछा जाए कि आपका एक वर्ष में कुल कितने महीने होते हैं, अगर बात करें एक वर्ष में आपका कुल कितने महीने होते हैं, कितने सप्ताह होते हैं, ठीक है, और कितने दिन होते हैं, इसकी हम बात कर लें। सामान्य वर्ष क्या होता है? सामान्य वर्ष आप जानते हैं ऐसे वर्ष जो चार से विभाजित करने पर या चार सौ से विभाजित करने पे पूर्णतः विभाजित नहीं होते हैं, उन्हें हम सामान्य वर्ष कहते हैं। ठीक है ना। या आप कह सकते हैं वह वर्ष जिसमें दिनों की संख्या, मतलब जहां एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी हो, ठीक है ना, तीन सौ पैंसठ। अभी जब हम लोग लीप वर्ष पे आएंगे तो लीप वर्ष निकालना हम लोग जब सीखेंगे, ठीक। या आप कह सकते हैं जहां पे फरवरी मंथ जो आपका होता है वो कितने का हो, अट्ठाईस का हो। तो बहुत सारे तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं, बता सकते हैं। मतलब एक वर्ष बराबर तीन सौ पैंसठ दिन हो, डेज, फरवरी आपका अट्ठाईस का हो, ठीक है। और इसमें जो वीक आपका आता है, कितने वीक होते हैं भाई, बावन सप्ताह एक दिन, ये होता है सामान्य वर्ष, ठीक है। और लीप वर्ष की अगर बात करेंगे, देखिए लीप वर्ष में भी अभी हम शताब्दी वर्ष जब पढ़ेंगे तो लीप वर्ष निकालने के तरीके बदल जाएंगे। तो सामान्य में जो है, जो शताब्दी वर्ष नहीं होंगे, सेंचुरी ईयर मतलब हंड्रेड का मल्टीपल, इसको हम सेंचुरी ईयर बोलते हैं, ठीक है। तो सेंचुरी ईयर अगर नहीं होगा, नॉर्मल वर्ष होगा, तो उसके लिए हम लोग लीप ईयर निकालने का तरीका हमारा अलग होता है, और जब सेंचुरी ईयर होगा तो उसका लीप ईयर निकालने का तरीका अलग होता है। तो हम दोनों पे बात करेंगे। तो सबसे पहले अभी आप ये समझिए कि एक वर्ष में इतना होता है। फिर अगर अधिवर्ष की बात करें तो यहाँ पे एक वर्ष बराबर कितना होता है बच्चों, तीन सौ छाछठ डेज, ठीक है। यहाँ फरवरी कितने की होती है, उनतीस की होती है। सप्ताह दो दिन। कोई दिक्कत है? अब देखिए इससे रिलेटेड हम कुछ बातें अगर आपसे पूछ लें, सप्ताह का पहला दिन इंटरनेशनल कैलेंडर के हिसाब से, सप्ताह का पहला दिन मंडे, सोमवार। अगर हम आपसे पूछें कैलेंडर का पहला दिन, सोमवार, ठीक है। ये पॉइंट्स हैं कुछ जो आप ऐसे ही दिमाग में याद रखेंगे। और एक सप्ताह बराबर कितने दिन? बिल्कुल सात दिन, ठीक है। और अगर हम महीने की बात करें, एक ईयर में, एक वर्ष में कितने मंथ होते हैं? एक वर्ष बराबर, ठीक है। अब ये जो महीने होते हैं इसमें जो है, अगर महीनों में दिन की हम संख्या की बात करेंगे तो अलग-अलग महीने में दिनों की संख्या क्या होगी? अलग-अलग होगी, तो उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो सामान्यतः कैलेंडर में हमने ये बात देख ली। अब हम आपको थोड़ी देर के लिए बता दें यहाँ पे कि हम थोड़ा सा शताब्दी वर्ष और सामान्य वर्ष में दो तरीके का यहाँ क्लासिफिकेशन हम करेंगे। जैसे सामान्य वर्ष में लीप वर्ष अलग इसको लेकर के चलिए, सामान्य वर्ष में भी, सामान्य वर्ष में जब हम बात करेंगे तो इसमें दो तरीके के वर्ष, एक तो हंड्रेड का मल्टीपल आपको मिलेगा और एक आपका हंड्रेड का मल्टीपल नहीं होगा। तो जो हंड्रेड का मल्टीपल होता है इसको हम लोग बोलते हैं शताब्दी वर्ष। क्या बोलते हैं? शताब्दी वर्ष। तो शताब्दी वर्ष के बारे में अगर हम बात करें तो hundred, two hundred, three hundred, four hundred, ठीक है, ऐसे ही आपका अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, सोलह सौ, ये सब आपके क्या है, ये सब शताब्दी वर्ष हैं। बात समझ रहे हैं? और नॉर्मल वर्ष में आप जैसे ले लें, आप, आप वन से शुरू कर दीजिए या आप शुरू कर दीजिए उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, ऐसे आप कोई भी वर्ष ले लीजिए, ठीक है, दो हज़ार एक, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस। अब आप यहाँ पे एक चीज़ देखने को आपको मिलेगा कि यहाँ पर भी शताब्दी वर-, ये जो शताब्दी वर्ष है यहाँ पर भी आपके क्या होंगे, लीप ईयर होंगे, और यहाँ पे जो आपका सामान्य वर्ष है इसमें भी कुछ लीप ईयर होंगे, लेकिन दोनों में लीप ईयर ज्ञात करने का तरीका हमारा अलग होगा। यहाँ पे जब हम लीप ईयर निकालेंगे तो उसका तरीका अलग होगा, और यहाँ पे जब हम लीप ईयर निकालने चलेंगे तो उसका तरीका हमारा क्या होगा, अलग होगा। तो लीप ईयर निकालने का तरीका हम लोग अभी सीखेंगे। तो क्या ये बात आपको समझ में आया, इतनी बात? ठीक है, यहाँ पे हमने सिंपल ईयर देख लिया, अधिवर्ष देख लिया। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा डेफिनेशन देख लेते हैं इसका, फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा इसको। देखिए अगर हम बात करें अधिवर्ष की, तो अगर हमें कभी भी लीप ईयर अगर हमें कैलकुलेट करना है तो लीप ईयर, पहली बात तो आप ध्यान रखिए, अगर सामान्य वर्ष है, अगर सामान्य वर्ष है तो लीप ईयर अगर हम देखें, जो भी वर्ष है उस वर्ष को, सामान्य वर्ष अगर तो उस वर्ष को हम चार से डिवाइड करेंगे और अगर रिमाइंडर क्या रहा, ज़ीरो, रिमाइंडर क्या रहा, ज़ीरो, मतलब रिमाइंडर ज़ीरो होने का क्या मतलब, पूर्णतः विभाजित हो जाना। या कुछ जगहों पे आप पढ़ते हैं कि वर्ष के अंतिम दो डिजिट को, वर्ष के अंतिम दो डिजिट को चार से विभाजित करते हैं, अगर वो पूर्णतः डिवाइड हो गया मतलब आपका रिमाइंडर ज़ीरो आया, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं अधिवर्ष। ठीक है, सामान्य वर्ष में अधिवर्ष या लीप वर्ष, अधिवर्ष या लीप वर्ष। और उसके बाद हमारे पास क्या होता है, शताब्दी वर्ष। अगर शताब्दी वर्ष है हमारे पास बच्चों, शताब्दी वर्ष है तो उसको हमेशा याद रखिएगा हम कितने से डिवाइड करेंगे, 400 से डिवाइड करेंगे। और अगर 400 से डिवाइड करने पे पूर्णतः विभाजित हो जाता है, तब अगर डिवाइड होने के बाद आपका रिमाइंडर क्या आता है, ज़ीरो। रिमाइंडर ज़ीरो आया तो इसका मतलब वो क्या है, अधिवर्ष है। अगर नहीं आया तो अधिवर्ष नहीं है। तो ये दो कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। जैसे सिंपल ईयर में क्या 2020 है मान लीजिए, 2022 है, 2024 है, तो अंतिम के दो डिजिट्स को आप क्या करिए, डिवाइड करिए किससे, फोर से। लेकिन जब भी 100 का मल्टीपल आएगा तो इसको आप फोर से डिवाइड करके नहीं चेक करेंगे, ठीक है ना। इसको किससे डिवाइड करेंगे, इसको आप 400 से डिवाइड करने वाले हैं। तो जब भी 100 का मल्टीपल होगा तो 400 से डिवाइड करेंगे। और जब भी हमारा इस तरीके का वर्ष होगा, ये जो आपको दिख रहा है सैंतालीस, अड़तालीस, दो हज़ार एक, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, इस तरीके का वर्ष है, तो लास्ट दो डिजिट को आप डिवाइड करके तुरंत चेक कर लीजिए। अगर लास्ट के दो डिजिट आपके डिवाइड हो गए फोर से, इसका मतलब ये क्या है, लीप ईयर है। कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो इसको नोट करिए, फिर आते हैं पॉइंट पे आगे। देखिए अब हम लोग निकालना सीखते हैं, लीप वर्ष हम लोग कैलकुलेट करना सीखते हैं। ठीक है, ये फॉर्मूला आपको पता है, ये मालूम होना चाहिए। हमने आपके सामने लिखा क्या, हम यहाँ लिख रहे हैं सामान्य वर्ष, कुछ आप इसमें बताते चलिए ये लीप वर्ष है कि नहीं है। हम शुरू करते हैं सामान्य वर्ष, हम एक हज़ार से शुरू करते हैं, एक हज़ार एक, एक हज़ार दो, ठीक है, एक हज़ार आपका तीन, एक हज़ार चार, ठीक है। इसमें बताइए लीप वर्ष कौन कौन से हैं। हम यहाँ पे लिख दिए 2020, 2024, 2028, हमने लिख दिया 1620, उन्नीस सौ बीस, ठीक है। अब देखिए इसमें आप देखेंगे डिवाइड करना अगर आप शुरू करेंगे तो यहाँ पे लास्ट दो डिजिट को डिवाइड करिए, डिवाइड हो रहा है क्या? इसको डिवाइड करेंगे तो हो गया, मतलब पहला लीप वर्ष हमारा क्या आया, लीप ईयर, ठीक है। दूसरा twenty,
Twenty twenty
twenty four, twenty eight,
उन्नीस
ठीक है, ये आपके सब क्या हैं, लीप वर्ष हैं। अब आप एक चीज़ देख रहे हैं, अगर जो हम कंटिन्यूअस की बात करें तो लीप वर्ष अपने आप को क्या कर रहा है, चार वर्षों में रिपीट कर रहा है। मतलब दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस के बाद जो अगला लीप वर्ष आ रहा है वो कब आ रहा है, चौबीस में आ रहा है। उसके बाद आप देख लीजिए इक्कीस, बाईस, तेईस, कोई भी चार से डिवाइड नहीं होगा। मतलब लीप वर्ष हमेशा अपने आप को कितने वर्षों में रिपीट करता है, चार वर्षों में। बात समझ रहे हैं, सामान्य ईयर के टर्म में। कहाँ, सामान्य ईयर के टर्म में। तो यहाँ हमारे पास सामान्य ईयर है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं लीप वर्ष चार वर्षों में रिपीट कर रहा है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान देंगे, ठीक है। तो आप ऐसे डायरेक्टली बता सकते हैं कि अगर 20 लीप वर्ष है तो अगला 24 होगा, फिर 28 होगा, फिर 32 होगा, ठीक है ना। ऐसे चार का मल्टीपल आप करते चले जाइए और चार आपको लीप वर्ष मिलता चला जाएगा। अब हम शताब्दी वर्ष लिखते हैं। शताब्दी में आप बताइए, शताब्दी वर्ष हम लिख रहे हैं, इसमें बताइए हमने लिखा hundred, three hundred, four hundred, six hundred, eight hundred, sixteen hundred, eighteen hundred, nineteen hundred, ठीक है। अब इसमें देखिए लीप वर्ष कहाँ कहाँ है, ठीक है ना।
चार सौ
तो पहले 400 से डिवाइड करेंगे इसको, ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, होगा क्या लीप वर्ष, मतलब शताब्दी वर्ष में लीप ईयर, तो हो जाएगा 400, 800, 1600, 1800 नहीं होगा ना, हो जाएगा चार से आप डिवाइड करेंगे,
सिक्सटीन नहीं नहीं होगा सर बीस होगा ट्वेंटी
उसके बाद आपका 2000, 1200, ठीक है। ये आपके क्या हो गए, लीप वर्ष हो गए। सत, ये आपके अधिवर्ष है, शताब्दी के अधिवर्ष है। किसके, शताब्दी के अधिवर्ष। कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं आप, सिंपली आपने क्या किया, जैसे आपने 1600 लिया, 1600 को किससे डिवाइड किया, 400 से, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, ये फोर टाइम कंप्लीटली डिवाइड हो गया। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लीप वर्ष, मतलब अधिवर्ष हम लोग इसको बोलेंगे, शताब्दी वर्ष का अधिवर्ष, ठीक है ना। ये एक शताब्दी वर्ष है, उसमें अधिवर्ष है। तो I hope ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ कैलकुलेट करना सीखेंगे कि जो आपका शताब्दी वर्ष होता है उसको हम लोग निकालते कैसे हैं। जैसे हम आपसे बोलें अगर 50 वर्षों में कितने लीप वर्ष होंगे, तो सबसे पहले आप लीप वर्ष निकालना सीखिए, कैलकुलेशन ऑफ लीप ईयर। चलिए कैलकुलेशन ऑफ लीप ईयर, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है लीप ईयर का कैलकुलेशन, ठीक है। तो मैं आपसे पूछता हूँ कैलकुलेशन ऑफ लीप ईयर में, कैलकुलेशन ऑफ लीप ईयर, अधिवर्ष की, की गणना, अधिवर्ष की गणना। आप हमें बताइए कि जब भी हम कैलकुलेशन करने चलेंगे लीप ईयर की, तो हमें लीप ईयर जो है फ़िलहाल कैसे निकालना है। जैसे हम आपसे क्वेश्चन एक यहाँ पे हम क्वेश्चन लिखते हैं, पचास वर्षों में, पचास वर्षों में कितने अधिवर्ष होंगे, कितने अधिवर्ष होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसको क्या करेंगे, कैसे कैलकुलेट करेंगे अधिवर्ष। आपसे पूछा गया है कि 50 इयर्स में कितने अधिवर्ष होंगे, ठीक है। उसके बाद अभी हम ऑड डे वगैरह कॉन्सेप्ट पे भी आएँगे। हम सबसे पहले आपको अभी डेज पे बात नहीं कर रहे हैं, अभी हमने सिंपली आपको क्या बताया है, सिंपली हमने आपको सिर्फ और सिर्फ अधिवर्ष, नॉर्मल ईयर, शताब्दी ईयर ये कैलकुलेट करना हम, हम सिखा रहे हैं आपको। अभी हम उस पर आएँगे ऑड डेज कैसे निकालना है, ठीक है। तो आप बताइए हमें कि इसमें कितने होंगे अधिवर्ष, कितने होंगे इसमें भाई, कैसे डिवाइड करेंगे। आपको पता है कि अधिवर्ष अपने आप को चार वर्षों में रिपीट करता है, तो आप क्या कर देंगे, ये 50 ईयर टोटल आपके पास है, 50 वर्ष आपके पास है, इसको आप चार से विभाजित करेंगे, चार से। अब ध्यान दीजिएगा दो चीज़ें होती है, जब भी हम किसी भी नंबर को डिवाइड करते हैं तो दो चीज़ें आती हैं, एक आता है क्या, भागफल, और एक आता है शेषफल, ठीक है। मतलब भागफल जब आप डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करने के बाद जितनी बार आप डिवाइड करते हैं वो, और जो बच जाता है वो आपका होता है रिमाइंडर, ठीक है ना। तो अब देखिए अगर हम 50 को डिवाइड कर रहे हैं तो कितनी बार ये जाएगा, फोर से अगर डिवाइड करेंगे, ठीक है, 12 टाइम्स, कितनी टाइम्स, ये 12 बार गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो 12 आया ये क्या है, भागफल है, रिमाइंडर कितना आया, 2, तो ये भागफल हमारा है कितना, 12, और यही हमारा हो जाएगा लीप ईयर, मतलब ये लीप ईयर की संख्या हो जाएगी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि 50 वर्षों में कुल कितने लीप ईयर होंगे तो आप क्या कहेंगे, 12 लीप वर्ष होंगे। कितने, 12 लीप ईयर होंगे, मतलब 50 ईयर्स में 12 लीप ईयर होंगे। अगला बताइए, 100 वर्षों में बताइए, सौ वर्षों में बताइए। हम्म? देखिए, अगर हंड्रेड ईयर्स हैं तो इसको हम किससे डिवाइड करेंगे? फोर से। क्या हंड्रेड को हम फोर से डिवाइड कर देंगे? नाइन्टी नाइन को डिवाइड करेंगे। पहली चीज़ आप तुरंत दिमाग के यहाँ लगाइएगा कि यहाँ ज़ीरो से लेकर के अगर हम बात करें, एक से लेकर के निन्यानवे तक तो ये तो नॉर्मल ईयर है। सौ कैसा है? शताब्दी वर्ष है। तो हम निन्यानवे को डिवाइड करेंगे किससे? चार से। तो पहले हमने सौ को तोड़ा दो भाग में। निन्यानवे को डिवाइड किया इससे और सौ को डिवाइड किया चार सौ से, क्योंकि ये सेंचुरी ईयर है। तो एक चीज़ देखने को मिला कि भैया सौ जो है, ये हमारा शताब्दी वर्ष तो है, लेकिन लीप वर्ष नहीं है। मतलब ये जो हमारा हंड्रेड यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये आपका शताब्दी वर्ष है, लेकिन लीप वर्ष नहीं है। तो अगर ये लीप वर्ष नहीं है तो पहली बात तो एक हमें यहीं से मिल गया कि एक जो हंड्रेड है, ये लीप वर्ष नहीं है। अब निन्यानवे को अगर हम लोग डिवाइड करें चार से तो कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर टाइम जाएगा ना? तो ट्वेंटी फोर टाइम ये कंप्लीटली जाएगा। मतलब इसमें कुल चौबीस लीप वर्ष हो गए। मतलब हंड्रेड ईयर्स में, हंड्रेड ईयर्स में लीप ईयर कितने होंगे भाई? और नॉर्मल ईयर कितने होंगे? सेवेंटी सिक्स। सेवेंटी सिक्स होगा ना भाई, चूंकि आपका जो ये सौवां वर्ष है, जो आपका शताब्दी वर्ष है, इसको भी हमने 400 से डिवाइड करके चेक कर लिया कि ये आपका क्या है, लीप वर्ष नहीं है। कोई कंफ्यूजन है क्या इसमें? तो आपको 100 वर्षों में कैसे हमें लीप वर्ष निकालना है ये समझ में आ गया, ठीक है ना। कैसे हमें जो है नॉर्मल ईयर कैलकुलेट करना है वो भी समझ में आ गया आपको। तो लीप वर्ष इसी तरीके से हम कुछ यहाँ पे लिख रहे हैं क्वेश्चन, आप इसमें फटाफट बताइए। 400 ईयर्स में बताइए कितने लीप वर्ष होंगे। 400 ईयर्स में कितने लीप वर्ष होंगे? 400 ईयर्स में फटाफट बताइए इसमें कितने लीप वर्ष होंगे। हम्म नाइन्टी सेवन। कैसे देखिए, इसमें आपका एक सौ होगा शताब्दी वर्ष, दो सौ होगा शताब्दी वर्ष, तीन सौ होगा क्या शताब्दी वर्ष, और ये इतने होंगे शताब्दी वर्ष। अभी सौ में ये जो सौवां है, मतलब सौ वर्ष है ये, दो सौ वर्ष, दो सौवां वर्ष, तीन सौ, ये चौथा, तो यहाँ जो ये सौवां वर्ष होगा इसमें कुल कितने लीप वर्ष होंगे? इसमें अगले सौवें में, फिर अगले सौ में, यहाँ पे पच्चीस, यहाँ पे पच्चीस क्यों हुआ? क्योंकि 301 से लेकर के 399 तक में 24 तो मिल जाएगा, लेकिन ये जो 400 आया लास्ट वाला, जैसे हम 400 को अगर तोड़ें तो ये 301 से शुरू होगा, कहाँ तक जाएगा? तीन सौ तो ये जो निन्यानवे है, इसको जब आप डिवाइड करेंगे तो आपको इसमें 24 मिलेगा, लेकिन ये जो प्लस चार सौवां वर्ष आया, इसको भी जब आप 400 से डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा, ये भी एक लीप ईयर है। तो यहाँ पे 25 वर्ष मिला, 24 ये 24 ये 24 ये, आप इनको अगर ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा टोटल 97। तो अगर हम आपसे पूछें 400 ईयर में कुल कितने जो है लीप वर्ष आ रहे हैं, लीप ईयर आपका कितना आया, तो नॉर्मल ईयर,
तीन सौ तीन।
कोई कंफ्यूजन है, लीप ईयर निकल जाएगा। तो अब देखिए इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं। अब ऐसे ही अब आपसे पूछा जाए अगर 1200 में लीप ईयर बताइए, ठीक है, 400 में आपने निकाल लिया, 1200 में बताइए। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, मैं आपको अगला क्वेश्चन दे रहा हूँ इसी से रिलेटेड। 1200 में आपको बताना है,
Ninety
1200 में आपको बताना है लीप वर्ष की संख्या।
ninety seven three.
97 ninety seven into three, सबका यही आएगा 97 सेवन इंटू थ्री। एक बार जरा ध्यान से चेक कर लीजिएगा।
Yes sir.
इसको हम चार चार सौ के पार्ट में तोड़ सकते हैं ना, 400, 400 और 400, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका ये आप इसको ऐसे कर सकते हैं, आप ऐसे इसको 800 कर दीजिए, इसको आप 1200 कर दीजिए। इसका क्या मतलब, इसका मतलब ये कि 401 से लेकर के 800 तक, ठीक है, या यहाँ से ऐसे, तो यहाँ पे आपका चार चार सौ का ही अंतर है सब में, ठीक है। तो 400 में आपको कितने मिलेंगे, 97, यहाँ भी अगले 400 में आपको कितने मिलेंगे, 97, और यहाँ पर भी अगले 400 में आपको कितने मिलेंगे, 97 मिलेंगे। तो अगर आप इन तीनों को जोड़ देंगे तो कुल कितने आ जाएंगे,
Two nine
200,
इक्यानवे।
ये आपका सात त्रिक इक्कीस, ठीक है, 291, ये आपका आंसर हो जाएगा।
उन्नीस।
मतलब जो 1200 वर्षों में अधिवर्षों की संख्या है वो कितनी है बच्चों, दो सौ इक्यानवे। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें, कोई समस्या? ठीक है। इसी तरीके से अगर आपसे किसी का भी बोला जाए तो आप बता देंगे, कोई कंफ्यूजन तो नहीं होगा। चलिए अब हम लोग आते हैं कैलेंडर के अगले कॉन्सेप्ट पे। यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करना सीखते हैं विषम दिनों की संख्या, ठीक है। विषम दिन निकालना हम लोग सीखते हैं कि कैसे विषम दिन निकाला जाता है।
मिटा दें इसे पूरा। विषम दिन कहते किसे हैं? अगर विषम दिन आपको बोला जाए कि आप डिफाइन करिए ऑड डेज क्या होता है, इसी को एक्स्ट्रा डेज भी बोला जाता है, मतलब अतिरिक्त दिन। क्या बोला जाता है? अतिरिक्त दिन।
जो सप्ताह में नहीं होता।
हम्म, मतलब ऐसे दिन जो अपना सप्ताह पूरा ना कर रहे हो, ऐसे दिन जो अपना सप्ताह पूरा ना कर रहे हो उन्हें हम क्या बोलते हैं? विषम दिन, है ना। जैसे अगर हम बोले आठ दिनों में विषम दिनों की संख्या कितनी है, तो आप कहेंगे कितना? एक, ठीक है ना। जैसे विषम दिन अगर हमें निकालना है, विषम दिन ऑड डेज, या इसी को आप बोलेंगे क्या? एक्स्ट्रा डेज, एक्स्ट्रा। अब एक्स्ट्रा डेज होता क्या है, विषम दिन क्या होता है? हमने कहा आपसे जो दिन अपना सप्ताह पूरा नहीं करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? एक्स्ट्रा डेज या ऑड डेज। तो अगर हमारे पास कभी भी हमें ऑड डेज निकालना है या एक्स्ट्रा डेज निकालना है, एक्स्ट्रा डेज अगर हमें निकालना है तो is equal to होता है total number of days, total days upon seven. अब सेवन से ही क्यों डिवाइड कर रहे हैं? क्योंकि हमारे यहाँ पृथ्वी पे जो एक सप्ताह होता है वो सात दिनों का होता है। एक सप्ताह कितने दिन का होता है? सात दिनों का। इसलिए हमें ऑड डेज अगर कैलकुलेट करना है तो हम किससे डिवाइड करेंगे? सेवन से डिवाइड करेंगे। तो अब हम यहाँ पे एक एक तरीके से एक एक सीक्वेंस में शुरू करेंगे। अगर हम आपसे पूछें, अगर हम आपसे पूछें कि वन नॉर्मल ईयर में, ठीक है, या हम आपसे पूछते हैं पहले मंथ से शुरू करते हैं, सबसे पहले डेज से शुरू करते हैं। आपका टेन डेज में, टेन डेज में कितने आपके जो है ऑड डेज होंगे, ठीक है। तो आप टेन को क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर जो आएगा वही आपका क्या हो जाएगा, ऑड डेज। रिमाइंडर कितना आया, थ्री, तो यही आपका ऑड डेज हो गया। इसी तरीके से हम आपसे बोलें ट्वेंटी फाइव में कितने, ट्वेंटी फाइव डेज में कितने ऑड डेज, तो ये आपका रिमाइंडर आएगा फोर, तो ये फोर आपका क्या हो गया, ऑड डेज। ऐसे ही हम आपसे कहें हंड्रेड डेज में कितने ऑड डेज, तो हंड्रेड को आप सेवन से डिवाइड करेंगे, कितने ऑड डेज आएंगे, दो आएंगे। यहाँ पे आपका रिमाइंडर दो आएगा, और रिमाइंडर अगर दो आया तो ऑड डेज आपका कितना, दो। तो कोई भी डेज, नंबर ऑफ डेज अगर आपके सामने हो तो आप ऑड डेज कैलकुलेट कर लेंगे सिंपली, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो दस, बीस, पचास, सौ कुछ भी अगर आपका जो है दिया हो तो दिन में ऑड डेज कैसे निकालना है आप सिंपली कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। लेकिन अब हम जो है फिलहाल यहाँ पे बात करेंगे ईयर में कैसे ऑड डेज निकालें, कैसे हम लोग वर्ष में ऑड डेज निकालें। तो एक नॉर्मल ईयर, एक जो नॉर्मल ईयर होता है इसमें ऑड डेज की संख्या कितनी होती है, तो आपको पता है इसमें दिनों की संख्या होती है कितनी, तीन सौ पैंसठ। इसको सात से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर कितना आएगा?
पैंतीस पंद्रह सौ बीस चौदह
रिमाइंडर वन आएगा ना? रिमाइंडर वन तो ऑड डेज वन, और वन अगर लीप ईयर की बात करेंगे तो 366, इसको हम डिवाइड करेंगे किससे? सेवन से, तो रिमाइंडर कितना? रिमाइंडर टू आएगा, तो आपका कितना हो गया? टू ऑड डेज। अब इसी तरीके से ये तो वन ईयर की बात हुई, वन लीप ईयर, वन आपका जो है फिलहाल नॉर्मल ईयर। अब हम आपसे पूछते हैं हंड्रेड ईयर में, हंड्रेड ईयर में कुल कितने ऑड डेज होंगे? सौ वर्षों में, इसको बताइए फटाफट, सौ वर्षों में कुल कितने विषम दिन होंगे? विषम दिन होंगे सौ वर्षों में कुल कितने विषम दिन होंगे?
नहीं सात छः बयालीस छः सौ बयालीस
Five
five five
कितने? सौ वर्षों में? पक्का? हम्म। देखिए कैसे कैलकुलेट किया आपने इसको भाई। सबसे पहले आपने क्या निकाला होगा इसमें? नॉर्मल ईयर और लीप ईयर। तो आपको नॉर्मल ईयर और लीप ईयर कैलकुलेट करना हमने आपको सिखाया है। लीप ईयर कितना और आपका नॉर्मल ईयर। अब एक नॉर्मल ईयर में एक ही हमारे पास क्या होता है, तो इसमें एक से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 76 ऑड डेज आ जाएगा। और यहाँ पे एक लीप ईयर में दो ऑड डेज होते हैं तो मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना?
one twenty one twenty four
अब इसको हम सेवन से अगर डिवाइड करें तो रिमाइंडर, मतलब हंड्रेड ईयर्स में टोटल फाइव ऑड डेज होते हैं। हंड्रेड ईयर्स में टोटल फाइव ऑड डेज होते हैं। तो इसी तरीके से टू हंड्रेड ईयर्स में बताइए, हंड्रेड ईयर में five odd days, two hundred years में थ्री, थ्री हंड्रेड ईयर्स में कैलकुलेट हो जाएगा सबका, पाँच से मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे, वन आ जाएगा। थ्री हंड्रेड ईयर्स में कितना? वन। लेकिन फोर हंड्रेड ईयर्स, अब यहाँ पे जो है आपका कैलकुलेशन गड़बड़ाएगा। फोर हंड्रेड ईयर्स में,
seven equals
four hundred years में निकालेंगे कैसे? देखिए मैं टू हंड्रेड का भी बता देता हूँ और थ्री हंड्रेड का भी बता देता हूँ, फिर आते हैं फोर हंड्रेड पे। देखिए टू हंड्रेड की अगर हम बात करें तो इसको हंड्रेड हंड्रेड में ब्रेक कर सकते हैं, क्योंकि टू हंड्रेडवां जो ईयर है वो सेंचुरी ईयर तो है नहीं, ठीक है ना? तो सेंचुरी ईयर है लेकिन उसमें लीप ईयर तो है नहीं। यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा? यहाँ पे फाइव ऑड डेज़ इसमें और फाइव इसमें तो इन दोनों को हम ऐड करेंगे कितना? टेन हो जाएगा और टेन को सेवन से ध्यान दीजिएगा ऑड डेज़ कभी भी सेवन से बड़ा नहीं हो सकता, सेवन से छोटा ही होगा ऑड डेज़, ठीक है ना? अगर उससे बड़ा आता है ऑड डेज़ की संख्या तो आप उसको फिर से सेवन से डिवाइड करेंगे, तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो अगर हम यहाँ टेन को क्या कर दें, सेवन से अगर हम डिवाइड कर दें तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा? थ्री। तो रिमाइंडर थ्री आया तो ऑड डेज ये हो गया, ठीक है। इसी तरीके से थ्री हंड्रेड है तो थ्री हंड्रेड में थ्री हंड्रेडवां जो वर्ष है ये सेंचुरी तो है लेकिन लीप वर्ष नहीं है। तो हम अगर इसको देखें तो यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड और तो यहाँ फाइव फाइव और अगर इसको डिवाइड करेंगे तो कितना? वन रिमाइंडर। इसी तरीके से अगर हम फोर हंड्रेड की बात करें तो फोर हंड्रेड में क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे हंड्रेड में जो ऑड डेज आएंगे, ठीक है ना, यहाँ पे हंड्रेड में पहली बात तो आपका लीप ईयर की संख्या ही आपकी बदल जाएगी, बात समझ रहे हैं। यहाँ तो ट्वेंटी फोर आएगा, ठीक है, यहाँ भी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड में भी कितना आएगा, टू हंड्रेड में भी ट्वेंटी फोर और थ्री हंड्रेड में भी कितना ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे आपका जो है फोर हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव आ जाता है, ठीक है ना, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर है तो इसमें ऑड डेज कितने होंगे, फाइव फाइव, यहाँ भी फाइव, लेकिन यहाँ कितने हो जाएंगे, ठीक है ना, फिफ्टी तो ये हो जाएगा यहाँ पे लीप ईयर की वजह से, और इसमें बचा कितना सेवेंटी सिक्स वो, तो अगर सेवेंटी सिक्स हम इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ठीक है। और वन ट्वेंटी फोर को जब हमने सेवन से डिवाइड किया था तो कितना आया था फाइव, लेकिन वन ट्वेंटी सिक्स को अगर हम जो डिवाइड करेंगे किससे, वन ट्वेंटी सिक्स को अगर हम डिवाइड करेंगे सेवन से तो कितना आ जाएगा सेवन।
सेवन
सेवन का मतलब क्या, जीरो, सेवन का मतलब जीरो, मतलब आपका जो फोर हंड्रेड ईयर्स होता है, फोर हंड्रेड ईयर्स में कभी भी अगर हम लोग रिमाइंडर कैलकुलेट करें या और डेज कैलकुलेट करें तो क्या आएगा, जीरो।
सेवन
बात क्लियर है? अगर इसमें कहीं कंफ्यूजन हो तो बताइए। विषम दिनों की संख्या निकालना आया, कैसे निकालेंगे विषम दिन, समझ में आ गया। इसी तरीके से हम आपसे अगर कहें हंड्रेड में फाइव, टू हंड्रेड में, इसको अगर आप एक सीक्वेंस में लिखते चलें तो कैसे लिखेंगे। हंड्रेड ईयर्स में लीप ईयर, हंड्रेड ईयर्स ये आपका जो है ईयर्स है, यहाँ पे आपका ऑड डेज है, तो हंड्रेड ईयर्स में कितना हो जाएगा? फाइव। टू हंड्रेड्स में,
Five
two hundred में फाइव की थ्री, three hundred में वन एंड फोर हंड्रेड में।
three zero
अब यही सीक्वेंस रिपीट होगा बच्चों, यही सीक्वेंस क्या होगा? रिपीट होगा। ध्यान देने वाली बात क्या है कि जब हम 400 के बाद 500 लेंगे तो आप मान के चलो 400 को निकाल लो, वहाँ तक जीरो, 500 में कितना ऐड हुआ? 100, तो 100 में कितना होता है?
five
5। तो मतलब अगर हम 500 की बात करें तो यहाँ पे 400 प्लस वन लिख सकते हैं ना, 100, तो ये 400 में जीरो और इसमें 5, तो आया कितना?
yes
5। तो इसी तरीके से अगर हम बात करें 600 में तो आप कहेंगे सर ये 400 प्लस टू मतलब 3, हम आपसे कहें 700 तो आप कहेंगे 400 प्लस थ्री यहाँ 1, हम आपसे कहें 800 तो आप कहेंगे, मतलब प्रत्येक लीप वर्ष जो आपका सेंचुरी ईयर जो लीप ईयर होता है, ठीक है, प्रत्येक जो आपका सेंचुरी ईयर लीप ईयर होता है उसमें जो ऑड डेज की संख्या होती है वो क्या होती है?
zero
जीरो। चाहे आप 400 ले लीजिए, 800 ले लीजिए, 1200 ले लीजिए, जो ईयर 400 का मल्टीपल होगा वहाँ पे ऑड डेज की संख्या क्या आएगी? जीरो आएगी। 400 का मल्टीपल जो भी होगा वहाँ पे, हाँ, ऑड डेज की संख्या आपकी क्या आएगी? जीरो आएगी। तो ये इतना कॉन्सेप्ट समझ में आया आप सबके?
yes
कोई दिक्कत इसमें? देखिए इसमें और बहुत सारे प्रकार के कॉन्सेप्ट हैं। हमने ऑड डेज कैलकुलेट करना सीखा ईयर में। अब हम आपसे पूछेंगे कि ऑड डेज आपका मंथ में कितने होते हैं, किसी भी मंथ में डेज की संख्या कितनी होती है और उसमें ऑड डेज कितने होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे मिटा दिया जाए इसको,
yes
हमारे पास यहाँ पे होगा मंथ, ठीक है, यहाँ होगा दिनों की संख्या, कुल दिनों की संख्या टोटल डेज, यहाँ होगा ऑड डेज, ठीक है। तो हम सबसे पहला महीना लेते हैं क्या
yes
भाई, इसमें दिनों की संख्या कितनी होती है?
three
इकतीस।
yes तीन
विषम दिनों की संख्या कैसे? थर्टी वन को थर्टी वन डेज होता है, थर्टी वन को आप किससे डिवाइड करेंगे? सेवन से। और जब थर्टी वन को आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा?
Reminder three
reminder three. इसी तरीके से आप बताइए फरवरी में,
Twenty eight oblique twenty nine
Twenty twenty nine twenty eight.
फरवरी जो आपका होगा यहाँ पे ट्वेंटी एट हो सकता है, ट्वेंटी तो आपका जीरो या, अब आप कहेंगे सर ट्वेंटी एट ट्वेंटी nine का मतलब ये आपका है नॉर्मल ईयर, ये आपका क्या है लीप ईयर।
one leap
कोई कंफ्यूजन? अब फरवरी के बाद मार्च
thirty one
thirty one का होता है कितने?
yes three
अप्रैल
thirty
ठीक है ना? अप्रैल कितने का होता है? थर्टी का। थर्टी में यहाँ पे सेवन फोर जा twenty eight, two, May thirty one, three, June, June बताइए, जून कितने का होता है? थर्टी का कितना आ जाएगा? जुलाई बताइए, जुलाई आपका कितना? जुलाई आपका जो है, उसके बाद आप बताइए अगस्त, ये भी थर्टी वन का ही होता है। ध्यान रखिएगा, जुलाई जहाँ से आपकी पढ़ाई शुरू होती है, स्टार्टिंग वाले दोनों महीने में आपको स्कूल ज़्यादा जाना पड़ता है, तो इसलिए याद रखिए कि इकतीस दिन का होता है। पढ़ाई कहाँ शुरू होती है? जुलाई से, जुलाई से शुरू होती है। एक तो आपको स्कूल से जो है बच्चे आते हैं जो है पूरी तरीके से ऐसे लगता है जैसे हमने क्राइम किया है, टांग के ले जाते हैं। स्पेशल वहाँ से जो है टीचर भेजे जा, टीचर भेजते हैं बच्चों को, और वो
सर जिस मंथ में छुट्टी होती है उस मंथ में कम डेज़ होते हैं।
लोटते
हाँ आप ये समझ सकते हैं। और यहाँ पे जुलाई अगस्त ये स्टार्टिंग वाला महीना होता है हमारी पढ़ाई का। बचपन में तो ऐसे ही स्कूल ले जाया जाता था कि जैसे किसी भी क्रिमिनल को उठा के ले जा रहे हैं, और इतने मतलब आसपास जो है इतने सर्वेंट लगे होते थे कि एक हाथ पकड़ता था, एक दोनों हाथ इधर से, एक दो, दोनों टांग उठाता था, और पीछे से एक लड़का बैग लेकर, तुम लोग चलो मैं बैग लेकर आ रहा हूँ इसका।
हम ना
<laughs> ठीक है, ये सिचुएशन होती थी। और हम लोगों का रिएक्शन क्या होता था कि बस नहीं जाएंगे, लटक रहे हैं, पटक रहे हैं, पता चल रहा है सब घिसरा के ले जा रहे हैं।
हम ना जाते मम्मी काल जाता है आज नहीं जाता।
ठीक है, हम तो घसीटे गए हैं स्कूल जाने के लिए। ठीक, हाँ, तो वो घसीटना पीटना जो है बहुत मतलब अच्छा रहा है।
हम पीटे भी गए।
तो आप ये समझ लो कि जुलाई अगस्त जो होता है ये बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। जुलाई में नया नया एडमिशन होता है, ठीक है, किसी तरीके का कोई किसी से कोई लगाव तो रहता नहीं है कि कोई वजह बने जिसकी वजह से हम स्कूल जाएं, है ना।
मेरी तो हरदम मेरी तो हरदम बस छूट जाती थी।
बस छूट जाती थी ना, क्योंकि वो बस से जाती ही नहीं रही होगी। <laughs> है कि नहीं बात सही? बस छूटता कब है? जब बस में जा चढ़ने का कोई वजह ही नहीं है।
जब जाने का
ठीक है, देखिए स्कूल, स्कूल जाने का भी एक टाइम पे आपका क्या होता है, एक पर्टिकुलर एक टाइम पे वजह हो जाता है, फिर पता चलता है आप लंच में भी भाग के स्कूल जा रहे हैं।
स्कूल जाने का मन नहीं।
सुबह से अगर कोई काम है तो सुबह से दोपहर तक काम किया, उसके बाद लंच में स्कूल चले गए। <laughs> ठीक है। <laughs> चलिए, अगस्त में कितने का महीना होता है भाई? अगस्त थर्टी वन का होता है, तो थर्टी वन में आपका थ्री, उसके बाद सितंबर, सितंबर कितने का होता है?
थर्टी
ठीक है, इसमें कितने? अक्टूबर थर्टी वन,
थर्टी
थ्री नवंबर थर्टी दिसंबर आपका, ये आपका थ्री, ठीक है ना। तो यहाँ से आपको जो है विषम दिनों की संख्या मिल गई और टोटल डेज मिल गए, जो मंथ्स के टोटल डेज आपको पता है, ठीक है। यहाँ पे एक बड़ा अच्छा प्रश्न बचपन से ही आप पढ़ते आए होंगे कि बताइए फरवरी महीने में किस महीने में बच्चे कम रोते हैं, ठीक है। आपसे एक मतलब नॉर्मल सा ऐसे क्वेश्चन पूछा नहीं जाता था कि बताइए किस महीने में बच्चे कम रोते हैं, तो सब उसमें भी ऐसा लगता था कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस है, <laughs> सोच रहे हैं कि किस महीने में बच्चे कम रोएंगे, ऐसा क्यों होता है, मतलब किसी महीने में बच्चे कम रो रहे हैं तो इसका कारण क्या हो सकता है, है ना।
बड़े रोड।
तो हम इसी में कंफ्यूज रहते थे कि भाई ऐसा क्यों होता है कि जब कोई आंसर बता देता था फरवरी तो हम थोड़ी देर तो अपना सर खुजलाते थे कि ये फरवरी में कम काहे होता है, है ना। तो फरवरी में जब दिन ही कम होते हैं तो रोएंगे भी तो कम ही, फरवरी में अट्ठाईस ही दिन होते हैं तो अट्ठाईस दिन ही रोएंगे, बाकी में आपके तीस, मतलब अब लीप वर्ष में आ जाए तो उनतीस बहुत ज़्यादा होगा, तो बाकी आपका देख ही रहे हैं थर्टी थर्टी वन का, ठीक। तो आपने ऑड डेज जो है बेसिकली आपने ऑड डेज कैलकुलेट करना सीख लिया है। अभी इससे रिलेटेड हम लोग और बातें करेंगे अगली क्लास में। इतना आप इसको रिवाइज करिएगा अच्छे से, एक बार देख लीजिएगा पूरा, ठीक। और जो भी बच्चे lecture को हमारा जो है यूट्यूब पे देख रहे हैं वो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर भी करें अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो। Thank you.